Dear students, we are going to discuss chapter 6 Greenland, land of ice and snow. Greenland के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। जो Greenland है वो कवर्ड है बर्फ़ से या आइस से और स्नो से। काफ़ी एरिया है जो कवर्ड है और ये वाइट दिखाई देता है। और इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे लोकेशन ऑफ Greenland और क्लाइमेट है जो आइलैंड का किस टाइप का है, वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ कैसी है और जो लाइफ पीपल की लाइफ है वो कैसी है और यहाँ पे एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री किस प्रकार से वर्क करते हैं। Let's start. Greenland है largest island of the world. Mean जो Greenland है वो लार्जेस्ट सबसे बड़ा आइलैंड है वर्ल्ड का और it is not a continent, एक कॉन्टिनेंट नहीं है, ये सेल्फ गवर्न्ड प्रोविंस है डे ऑफ डेनमार्क। डेनमार्क का सेल्फ प्रोविंस आपका एरिया है। इसकी कैपिटल नूक है और earlier it it was known as a Godthåb, इसे गोडथब कहा जाता था। The first European who visited Greenland was an explorer called Erik. जो फर्स्ट विजिटर था जो Greenland में गया उसे एरिक कहा गया। The red he gave a island the island its name और उसके बाद उसका नाम उन्होंने दिया। Location of Greenland. Greenland covers area about twenty one and five lakh square kilometre. तो five twenty one five lakh square जो किलोमीटर एरिया है वो Greenland कवर करता है और more than two third of island located in north of Arctic Circle. Arctic Circle का जो नॉर्थ पार्ट है उसमें ये टू थर्ड पार्ट है जो इसका लोके दिखाई देता है या लोकेटेड है। आइलैंड लुक्स वाइट, ये सफ़ेद दिखाई देता है, वाइट दिखाई देता है। Two eighty percent of the area covered with snow and ice. तो एटी परसेंट एरिया इसका आइस से कवर्ड है और इसलिए ये वाइट दिखाई देता है। क्लाइमेट ऑफ आइलैंड, आइलैंड का क्लाइमेट कैसा है? Arctic Circle pass through the southern part of Greenland. Greenland का जो सदर्न पार्ट है, जो सदर्न पार्ट है, नीचे का पार्ट है, यहाँ से आर्कटिक जो आपका लाइन है या सर्कल है वो पास होती है। और most of Greenland therefore lies in freeze zone, इसलिए फ्रीज जोन में काफ़ी एरिया है जो फ्रीज जोन में पड़ता है। इन the north hemisphere, जो नॉर्थ हेमिस्फीयर है या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसमें ये पड़ता है और इसे फ्रीज जोन में आ जाता है, इसलिए जब बर्फ़ ही बर्फ़, आइस ही आइस आपको यहाँ पे मिलेगी एटी परसेंट एरिया पे। The region Is also known as a tundra region, और इस रीजन को टुंड्रा रीजन भी कहा जाता है। ठीक है, टुंड्रा रीजन भी इसको कहा जाता है। Huge piece of ice frequently break off and float in the sea. तो बड़े बड़े जो टुकड़े हैं, ह्यूज पीस हैं, वो यहाँ से टूटते रहते हैं और उसके बाद वो सी के अंदर गिर जाते हैं और फ्लोटिंग करते हैं, तैरते हैं, और इन्हें आइसबर्ग कहा जाता है, आइसबर्ग कहा जाता है। They pose great dangers to ships in sea. और इस सी के, अब मान लो सी के अंदर जो शिप्स जा रहे होते हैं, शिप्स जो जाते हैं उनके लिए बहुत बड़ा खतरा ये पैदा कर देते हैं, कई बार उससे टकरा जाते हैं। तो इस प्रकार ये जो आइसबर्ग बग हैं, बग्स हैं, ये खतरनाक भी हैं। The south west coastal Greenland is warmest part of the country. जो इसका साउथ वेस्ट पार्ट है, साउथ वेस्ट पार्ट है वो सबसे गर्म पार्ट माना जाता है इस कंट्री का। मोस्ट पीपल लिव हेयर, और यहाँ पे ज़्यादातर लोग यहीं पे रहते हैं। मीन ये गर्म एरिया माना जाता है और ज़्यादातर लोग यहीं पे रहते हैं। वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ, यहाँ की वेजिटेशन वनस्पति कैसी है और वाइल्ड लाइफ जो वन्य जीवन है वो कैसा है। Due to possibilities of grow plants are negligible in Greenland. Greenland के अंदर बच्चे आइस बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण जो प्लांट्स के उगने की जो पॉसिबिलिटी है बहुत ही कम है, बहुत कम जो प्लांट्स है वो उगते हैं। There are no forest no crops, यहाँ पे ना तो कोई फॉरेस्ट है, ना तो कोई जंगल है, ना ही क्रॉप्स है। कैन बी ग्रोन हेयर, कोई कुछ नहीं यहाँ पे उगता। Some plants can be during the summer, summer month के दौरान कुछ जो प्लांट्स है वो उग जाते हैं। There are mosses, liche, lichens, grasses and bushes. कुछ झाड़ियाँ हैं, जो ग्रास है, लीचन्स है, मोसिज है, ये उग जाते हैं कुछ टाइम के लिए। और only those animals that can withstand the extreme cold are found in Greenland. और इस एरिया के अंदर वही लोग जानवर मिलते हैं जो एक्सट्रीम बहुत ज़्यादा ठंड को सहन कर पाते हैं। तो इस प्रकार से वही जानवर Greenland के अंदर मिलते हैं। Among of the polar bear, polar bear यहाँ मिलता है, रेन रेनडियर मिलता है, मस्क ऑक्स मिलता है, वुल्फ, आर्कटिक फॉक्स, सील, ये मिलते हैं जो ठंड को सहन कर पाते हैं, या इनकी जो फुर होती है वो थिक होती है, मोटी होती है, जो अच्छे से ये सहन कर पाते हैं।
Several varieties of fish, यहाँ पे फिश बहुत ज़्यादा मिलती हैं। Sea birds also found here, sea birds भी मिलते हैं। वुल्फ लाइक डॉग्स हस्कीज, तो कुत्ते जो वुल्फ हैं वो डॉग के समान होते हैं, जिसे हस्कीज कहा जाता है। और इनका यूज किया जाता है हंटिंग के लिए और पुलिंग स्लेज, यहाँ पे स्लेज को खींचने के लिए इसका यूज किया जाता है। स्लेज एक गाड़ी होती है जो बिना पहिए की होती है, बिना टायर की होती है और जो हस्कीज के द्वारा पुल की जाती है। Skin and fur of of the animals are use to make cloth. इन जो एनिमल्स हैं, इन एनिमल्स की जो स्किन है और फर है उसको क्लॉथ्स बनाने के लिए यूज किया जाता है। The fat is use as a fuel, और जो इसकी फै-, फैट होता है शरीर में से निकलता है उसका फ्यूल के लिए यूज किया जाता है, या ये कह सकते हैं दे बर्न फायर, या आग जलाते हैं ताकि उन्हें थोड़ी सी हीट मिले, गर्मी मिले। Earlier they use a bows and harpoons to hunt. और क्या है कि यहाँ के लोग हैं जो, अ, कुछ जैसे तीर कमान आदि का प्रयोग करते थे और, और हार्पून्स, अ, का प्रयोग करते थे हंटिंग के लिए। मीन पहले जो ट्रेडिशनल ढंग से वो रहते थे और, और उस जो जैसे पुराने ज़माने में जो यूज किया जाता तीर कमान है जो यूज किया जाता था तीर, उनका यूज करते थे। बट अब क्या है वो यूज करना स्टार्ट कर दिया गन का, गन का यूज करना स्टार्ट कर दिया है। In the past they Inuit were nomadic, और जो यहाँ पे जो लोग रहते हैं उन्हें नोमेडिक कहा जाता है। और that is why used to roam around throughout the year to hunt. और इस प्रकार जो ये लोग हैं रोमिन घूमते रहते हैं हंट के लिए, शिकार करने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं। और ये दे यूज स्लेज, स्लेज का यूज करते हैं, बिना पहिए की जो गाड़ी है उसका यूज करते हैं। और पुल्ड की जाती है डॉग्स के द्वारा फॉर ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट के लिए। दे यूज बोट, ये बोट का भी यूज करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए वाटर के अंदर और फिशिंग के लिए। और इसे कयाक कहा जाता है, कयाक कहा जाता है फिशिंग के लिए जो बोट यूज की जाती है। While roaming around the Inuit used to leave the temporary house made blocks of ice is called igloo. तो ये क्या करते हैं बच्चे, जो यहाँ के लोग हैं जो रहते हैं वो घर बनाते हैं आइस का, आइस का जो हाउस है वो बनाते हैं, इसे इग्लू कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इग्लू। और इग्लू को बनाया जाता है आपका जो आइस की ब्रिक्स हैं, ईंट हैं, उससे।
Dear students, remaining part of this chapter we will discuss in next video. Thank you student.